अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको निफ्टी के, finnifty के, bank nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने आपको यहाँ पर सेंड कर दिए थे। उसके बाद हमने आपको यहाँ पर मिड कैप में long leg doji candlestick pattern बताया था और कहा था कि इसका यहाँ पर हाई या लो ब्रेक होने पर आपको एंट्री आप लेकर चल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि डोजी पैटर्न की हमारी साइकोलॉजी क्या होती है, हमने आपको बहुत बार ये बताया हुआ है। Then हमने आपको बताया था कि bank nifty ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रही है, अगर ये ब्रेक हुई तो then यहाँ पर आप डाउन साइड के लिए ये हमारी आ सकती है। और हमने आपको ये गैप्स भी यहाँ पर बता दिए थे अपने सभी इंडेक्सेस के। और आपको पता है कि जब ये ट्रेंड लाइन हमारे यहाँ से ब्रेक हुई थी then यहाँ से काफ़ी ज़्यादा मूव bank nifty में हमारा आया था, उसी के बेसिस पर हमने एक पुट पोजीशन को यहाँ पर लिया था। Then आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसके बाद आपको पता है कि मार्केट हमारी जो bank nifty थी वो ओवरऑल यहाँ पर कंसोलिडेट थी। और finnifty में हमने आपको एक कैंडल स्टिक पैटर्न यहाँ पर बताया था, बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न 15 मिनट में, और कहा था कि इसका हाई ब्रेक होना चाहिए। bank nifty में भी हमारा हैमर पैटर्न था और उसी के बेसिस पर हमने आपको एक कॉल पोजीशन दी थी एजुकेशनल पर्पस के लिए जो हम आपको यहाँ पर देते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि bank nifty इस एनगल्फिंग पैटर्न के बाद यहाँ से ऑलमोस्ट सारा दिन ही अप ट्रेंड में थी और यहाँ से हंड्रेड पॉइंट ये अप साइड गई थी। और मिड कैप में भी हमने आपको रजिस्टेंस पर बता दिया था कि मार्केट हमारी कंसोलिडेट यहाँ पर हो रही है और जो हमने आपको ट्रेड दी थी एजुकेशनल के लिए उसने भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हाई यहाँ पर लगाया था। और then हमने आपको bank nifty में भी हमने आपको बता दिया था कि ये ट्रेंड लाइन है, अगर इसके अपसाइड यहाँ पर हमारी कैंडल सस्टेन हो जाती है तो then यहाँ से आपको हंड्रेड पॉइंट का मूव यहाँ पर आपको नजर आएगा। और आप देख सकते हैं कि कैंडल यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन के अपसाइड होल्ड होने पर हंड्रेड पॉइंट अपसाइड यहाँ से गई है। तो आप भी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं अगर जानना चाहते हैं मार्केट आवर्स के दौरान क्या बन रहा है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप finnifty में कैसे ट्रेड करके चलेंगे और आपके लिए यहाँ पर कौन सा हमारा जीरो टू हीरो सेटअप हमारा बनेगा। तो चलिए फिर अब शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आप finnifty में कैसे ट्रेड करके चलेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर एनालिसिस करेंगे आज वन आवर टाइम फ्रेम की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमने ये ट्रेंड लाइन आपके लिए यहाँ पर लगाई है ये हमारे लिए एक रजिस्टेंस का यहाँ पर काम कर रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वन टू थ्री फोर यानी इस ट्रेंड लाइन ने फोर टाइम मार्केट ने यहाँ पर इसका रजिस्टेंस लिया है। अगर यहाँ पर सपोर्ट की भी हम बात करें, जो ये डाउन साइड की ट्रेंड लाइन है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट का काम कर रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने कितना ज़्यादा यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन का भी हमारा सपोर्ट लिया है। तो अगर कल को यहाँ पर मार्केट इसके अप साइड यानी गैप अप अगर ओपन हो जाती है और अगेन इस लेवल को रीटेस्ट करती है तो आपके लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि फिर जो 19,600 का आपका प्रीमियम होगा वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपके लिए जैकपॉट प्रॉफिट आपका देगा। आप देख सकते हैं कि जो आज मार्केट की यहाँ पर क्लोजिंग हमारी हुई है वो 19,537 के लेवल के पास हुई है। तो अगर ये थोड़ी सी भी यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाती है तो आप यहाँ पर कल को 19,600 का प्रीमियम को आप बाय करके चल सकते हैं और आपका यहाँ पर वो ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट देगा, क्योंकि फिर अगर आप यहाँ देखें तो हमारे लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमारे लिए वो 19,000 यहाँ पर 700 का हमारा रहेगा। और हमने आपको finnifty में बताया हुआ था कि फोर हार में हमारा एक candlestick pattern हमारा बना था, जिसको हम यहाँ पर मॉर्निंग स्टार हम candlestick pattern बोलते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसका जो टारगेट था हमने आपको वो 19,000 यहाँ पर 800 का हमने आपको दिया था। तो ये टारगेट हमारा ऑलमोस्ट यहाँ पर अब अचीव हो सकता है कल को। अगर ये गैप अप ओपन हो जाती है तो आप 19,600 के आप यहाँ से कॉल बाय करके चल सकते हैं। अगर आप यहाँ पर आज की बात करें, अगर, अगर यहाँ पर फ्लैट ओपन हो जाती है और फ्लैट ओपन होने के साथ वो यहाँ पर डाउन साइड मूव देती है मार्केट हमारी यहाँ पर, तो आपका जो यहाँ पर हमारा फिर टारगेट निकल कर आएगा वो 19,000 यहाँ पर 460 का हमारा नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा और उसके बाद जो हमारा सपोर्ट रहेगा वो 19,420 का। ये दो सपोर्ट हमारे यहाँ पर रहेंगे। और उसके बाद अगर इस ट्रेंड लाइन के यहाँ पर डाउन साइड मार्केट यहाँ पर सस्टेन हो जाती है तो then आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है। अगर आज के हम मार्केट की थोड़ी एनालिसिस करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि थर्टी मिनट का चार्ट और थर्टी मिनट के चार्ट पे हमारा यहाँ पर सेलिंग आने के बाद यहाँ पर हमारी एक candlestick pattern हमारा बना था जिसको हम बुलिश एनगल्फिंग बोलते हैं। अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी देखें तो आप ये देख सकते हैं कि बुलिश एनगल्फिंग सेम हमारा यही पैटर्न बना हुआ है। अगर 15 मिनट के हार के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पर भी हमारा सेम बुलिश एनगल्फिंग हमारा पैटर्न बना हुआ है। और आपको इस इस candlestick pattern पर आपको कैसे ट्रेड लेनी होती है, जब इस इसी कैंडल का आपको यहाँ पर ऐसे लगाकर चलना होता है और जब इस candlestick pattern का हाई ब्रेक हो जाता है then आपको अपनी एंट्री को लेकर चलना होता है। फिर आप देख सकते हैं कि अगर आप इसका यहाँ ऐसा लगाकर चलते तो आपको कितना ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट होता। bank nifty आज हमारी यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर कंसोलिडेट हमारी थी। तो इस तरीके से आप अपनी यहाँ पर ट्रेड को लेकर चलते हैं, क्योंकि मार्केट में जो candlestick pattern भी है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं मार्केट में ट्रेड लेने के लिए। अगर इसकी यहाँ पर वन डे टाइम फ्रेम की भी एनालिसिस करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है सिर्फ यहाँ पर हमारी गैप अप ही यहाँ पर ओपन हो रही है, मार्केट अप ट्रेंड में यहाँ पर ट्रेड कर रही है। तो आपके लिए कल को ये जो 19,700 का लेवल है ये आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर टारगेट हमारा रहेगा, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा। और उसके बाद 19,800 ये आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हमारा यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल कर आएगा। तो चलिए फिर अभी यहाँ पर अपने थोड़े इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और लेवल्स के बारे में और जान लेते हैं कि आपको यहाँ पर किस तरीके से आप ट्रेड लेकर चलेंगे, क्योंकि अगर आप यहाँ पर ये हमारे जो लेवल्स हम आपको बताते हैं, आपको अगर अगेन एंड अगेन मार्केट में ट्रेड लेना होता है, यानी अगर आपकी एक ट्रेड यहाँ पर छूट जाती है तो नेक्स्ट आप कैसे ट्रेड लेकर चलेंगे वो भी हम आपको यहाँ पर अभी बताने वाले हैं। तो आपके लिए कल को जो सबसे पहले हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा वो 19,551 का रहेगा, क्योंकि आपको पता है कि प्रीवियस डे का हाई हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मार्केट में रखता है।
तो ये लेवल हमारे आज के थोड़े हाई से यहाँ से अपसाइड है, तो हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंस है। देन 19,625 और देन 19,675 और देन 19,735, ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करेंगे। ये लेवल हमने आपको इसलिए बताए हैं कि अगर मार्केट हमारे इन लेवल्स के अपसाइड या डाउन साइड यहाँ पर है या मार्केट सारा दिन ट्रेड करती है तो आपको आफ्टर रिटेस्ट आप यहाँ पर अपनी अगेन एंट्री को लेकर चल सकते हैं। जैसे कि आज अगर हम यहाँ पर आपको बताएं तो आप देख सकते हैं कि ये मार्केट ने पहले यहाँ पर काफ़ी टाइम तक यहाँ पर मार्केट ने अगेन एंड अगेन इसका यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हमारी ये 15 मिनट की कैंडल्स है, यानी वन आवर से भी ज़्यादा मार्केट ने अगेन एंड अगेन इसका रेजिस्टेंस लिया था। और जब इसके अपसाइड यहाँ पर गई और अगेन इसी लेवल को रिटेस्ट किया, देन आप अपनी अगेन एंट्री को लेकर चल सकते तो ले लेकर आप चल सकते थे। तो इसी तरीके से अगर मार्केट कल को इन लेवल्स पर ट्रेड करती है तो आफ्टर रिटेस्ट आप अपनी एंट्री को लेकर चलेंगे। देन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट रहेगा वो 19,485 का रहेगा, देन 19,425 का रहेगा और उसके बाद रहेगा 19,345 का। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर सपोर्ट निकल कर आएंगे। अभी हमने आपको बता ही दिया है कि अगर मार्केट यहाँ पर फ्लैट ओपन होती है, यानी जो हमने आपको ये हमारा चैनल बताया था, अगर इसके बीच में कहीं पर ओपन होती है और इसका ब्रेकआउट देती है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपका ये ट्रेंड लाइन हमारी यहाँ पर रहने वाली है। अगर इसके अपसाइड यहाँ पर होल्ड हो गई तो देन आपको एक शार्प यहाँ से मूव अपसाइड आपके लिए नजर आएगा। लेकिन अगर इसी चैनल के बीच में यहाँ पर ओपन हो जाती है और डाउन साइड मूव देती है और ये जो डाउन साइड की हमारी सपोर्ट ट्रेंड लाइन है हमारी है, अगर इसका ब्रेक कर देती है तो देन आपको शार्प मूव डाउन साइड आपके लिए नजर आएगा। तो 19,600 के अपसाइड हमने आपको बता दिया है कि ये वाला हमारा जो प्राइस है, ये वाला हमारा जो प्रीमियम है, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट आपके लिए जैकपॉट रहेगा जो अगर हमारा यहाँ से अपसाइड मूव आया तो। और आपकी जो best zero to hero trade बनेगी वो आपकी इसी के लेवल के अपसाइड यहाँ पर बनेगी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.